नमस्कार। कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक का प्रश्न पहला हम करने जा रहे हैं। बच्चों, यह प्रश्न करने से पहले आप हमारे चैनल पर हमारा पिछला वीडियो दूरी सूत्र यानी कि डिस्टेंस फार्मूला ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसी के अनुसार हम इन प्रश्नों को हल करेंगे। तो आइए पहला प्रश्न करते हैं बच्चों। बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरियाँ ज्ञात कीजिए। पहला बिंदु है बच्चों दो कोमा तीन। आइए इसे इस प्रकार से देखते हैं, निर्देशांक ज्यामिति के हिसाब से देखते हैं। देखिए बिंदु है दो कोमा तीन, यानी एक्स अक्ष पर दो, वाई अक्ष पर तीन। एक्स अक्ष पर दो, वाई अक्ष पर तीन, ये बिंदु मिलेगा यहाँ आकर, तो ये हो गया पहला बिंदु दो कोमा तीन। दूसरा बिंदु है चार कोमा एक, तो देखिए यहाँ पर एक्स अक्ष पर चार, वाई अक्ष पर एक, ये दोनों बिंदु आकर यहाँ मिलेंगे, ये हो गया दूसरा बिंदु बी। ठीक है बच्चों, तो इन ये है चार कोमा एक, ये है दो कोमा तीन, ए और बी दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी हमें ज्ञात करनी है। ठीक है बच्चों, तो दूरी सूत्र के अनुसार हमने पिछले वीडियो में दूरी सूत्र समझा था। दूरी सूत्र के अनुसार दूरी ए और बी के बीच की है तो ए बी, पी और क्यू होते तो पी क्यू लिख देते। दूरी ए बी किसके बराबर होगी बच्चों? सूत्र के अनुसार दूरी है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब बच्चों हमें इसमें समझने की ज़रूरत यह है कि एक्स टू क्या है और वाई टू क्या है, एक्स टू एक्स वन क्या है और वाई टू वाई वन क्या है। देखिए ध्यान से, पहले के कोऑर्डिनेट होते हैं एक्स वन वाई वन, दूसरे के कोऑर्डिनेट होंगे एक्स टू वाई टू। तो इस हिसाब से हमारे पास एक्स वन आ जाएगा, पहले में एक्स वाला कोऑर्डिनेट दो, वाई वन आ जाएगा, पहले में वाई का कोऑर्डिनेट तीन, एक्स टू आ जाएगा दूसरे बिंदु में एक्स का कोऑर्डिनेट जो कि है चार, और वाई टू आ जाएगा दूसरे बिंदु में, दूसरे बिंदु में वाई का कोऑर्डिनेट। वाई का कोऑर्डिनेट पीछे वाला होता है, एक्स का कोऑर्डिनेट पहले वाला होता है, तो वाई का कोऑर्डिनेट यानी वाई का निर्देशांक है वन। ठीक है, तो ये हमारे पास वैल्यूज आ गई। इन वैल्यूज को हम इस दूरी सूत्र में भर देंगे। ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं।
तो दूरी ए बी किसके बराबर होगी? अंडर रूट एक्स टू। देखिए यहाँ भी देख सकते हैं आप, हमने निकाल दिया, यहाँ भी देखेंगे तो एक्स टू सीधी सी बात है, वन मतलब जब भी एक्स वन या वाई वन की बात आए तो पहला बिंदु देखो, एक्स टू या वाई टू की बात आए तो दूसरा बिंदु देखो। अभी बात है एक्स टू, दूसरा बिंदु एक्स टू यानी एक्स वाला निर्देशांक जो कि है चार, यहाँ भी देख सकते हो एक्स टू है चार, माइनस एक्स वन, वन मतलब पहला बिंदु देखो, उसमें एक्स का निर्देशांक देखो जो कि है टू, तो ये था x two minus x one का होल स्क्वायर, तो इसका होल स्क्वायर प्लस इसी प्रकार से वाई टू, टू मतलब दूसरा बिंदु देखो, वाई मतलब वाई का कोऑर्डिनेट, वाई का कोऑर्डिनेट यानी पीछे वाला कोऑर्डिनेट जो कि है one minus y one, one मतलब पहला बिंदु, वाई मतलब वाई का कोऑर्डिनेट देखो तो वो आएगा तीन। ठीक है बच्चों, तो ये अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए लिखे थे। आप यहाँ पर सीधे देख सकते हैं एक्स टू दूसरे बिंदु में एक्स का कोऑर्डिनेट, एक्स वन पहले बिंदु में एक्स का कोऑर्डिनेट, वाई टू दूसरे बिंदु में वाई का कोऑर्डिनेट, वाई वन पहले बिंदु में वाई का कोऑर्डिनेट। बहुत आसान है बच्चों। अच्छा, ये था y two minus y one का होल स्क्वायर, तो इसका भी स्क्वायर। अब देखिए ए बी किसके बराबर आता है, अभी रूट है, ये साथ साथ लगाते रहना है। Four minus two, four minus two कितना होता है बेटा? टू, इसका आगे स्क्वायर भी है, प्लस वन माइनस थ्री, देखिए ध्यान से, प्लस माइनस माइनस, तीन में से एक निकाला दो, साइन बड़ी रकम का, बड़ी रकम है तीन, उसके साथ निशान है माइनस का, तो ये आ गया माइनस दो का स्क्वायर। कई बच्चे कहते हैं दो माइनस दो जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो। नहीं बेटा, देखो इसको ध्यान से देखना। अभी ए बी बराबर होगा, पहले रूट है तो रूट तो लगेगा ही लगेगा साथ में जब तक हल नहीं होता। देखिए टू का स्क्वायर होता है फोर प्लस टू का स्क्वायर फिर से होगा फोर और माइनस का स्क्वायर माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस। समझे बेटा, दो का स्क्वायर चार और माइनस का स्क्वायर यानी माइनस गुना माइनस, माइनस माइनस होता है प्लस, तो ये भी आ गया प्लस फोर। अब इस प्रकार से हमारे पास ए बी कितना आ गया, रूट चार प्लस चार कितना होता है आठ। तो ए बी हमारे पास आठ यूनिट्स आ गए, यूनिट मतलब इकाई आ गई। अब इकाई का क्या मतलब हुआ, अगर ये दूरी सेंटीमीटरों में होती तो हम लिखते हैं रूट आठ सेंटीमीटर, अगर मीटरों में होती दूरी तो रूट आठ मीटर, अगर दो शहरों के बीच की दूरी किलोमीटर में होती तो हम लिख देते रूट आठ किलोमीटर। हमें नहीं पता <coughs> यह दूरी सेंटीमीटर में है, मीटर में है या किलोमीटर में, इसलिए हमने यहाँ पे एक शब्द यूज़ किया है इकाई।
अब बच्चों आप अपने उत्तर को यहाँ भी छोड़ सकते हो, इसको थोड़ा सा आगे और हल भी कर सकते हो। आगे हल क्या होगा देखो, रूट आठ के हम अभाज्य गुणन खंडन कर देंगे। रूट आठ होता है दो दूनी चार दूनी आठ, प्राइम फैक्टराइजेशन आपने ऐसे करके की हुई है। इसमें से एक दो का जोड़ा बन जाएगा तो वो रूट से बाहर निकल जाएगा, अंदर बच गया सिर्फ दो, अंदर मतलब रूट के अंदर, ठीक है। तो आप अपने उत्तर को यहाँ भी छोड़ सकते हैं, ए बी बराबर रूट आठ इकाई, या आप इसे थोड़ा सा आगे इसका अभाज्य गुणन खंडन करके इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ए बी बराबर बराबर दो रूट दो इकाई। तो देखिए बच्चों, ये है ए और बी के बीच की दूरी, ठीक है बच्चों। हमने क्या किया, सिर्फ इसमें दूरी सूत्र का प्रयोग किया। दूरी सूत्र क्या है, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। दूरी सूत्र है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। इसी दूरी सूत्र का प्रयोग करके हमने यह पहले प्रश्न में, पहले भाग में ए और बी के बीच की दूरी ज्ञात की है। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहां पर बाकी प्रश्नों को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। धन्यवाद।